राधे राधे दोस्तों दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है कि कार्तिक मास चल रहा है और उसमें सुबह उठकर नहाने का और दीपदान करने का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान होता है। लेकिन कई बार होता है कि हम लोग कुछ नहीं कर पाते हैं, फिर हमें भी लगता है कि हमें कुछ तो करना चाहिए था, तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो कार्तिक मास का आज लास्ट वाला दिन है क्योंकि कल को पूर्णिमा है, तो पूर्णिमा में भी क्या कर सकते हैं वो भी सब मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए कि किस तरीके से आप दीपदान करके अपना कार्तिक मास का पूरा फल आप ले सकते हो। तो उसके लिए क्या-क्या चाहिएगा दोस्तों, उसके लिए आपको दिए ले लेने हैं, कुछ भी दिए किसी तरीके के भी ले सकते हो, या फिर आप इस तरीके का बड़ा दिया जो लेंगे हम वो तीन सौ पैंसठ बाती जो हम बनाएंगे उसके लिए काम आएगा। ये हमने मोली ली है, ये एक टीके वाला गोला लिया है जिसको सूखा गोला बोलते हैं, टीके वाला गोला बोलते हैं। और चाहिएंगे हमें यहाँ पर कुछ चावल, जैसे कि आप फोटो में वीडियो में देख रहे हो, और एक इस तरीके के बाउल्स वगैरह भी ले सकते हो आप। और यहाँ पर चाहिएगा हमें तिल का तेल, और यहाँ पर ये देसी घी ले सकते हो। और दोस्तों अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो आप सरसों का तेल भी ले सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों ये कोई पेड प्रमोशन वीडियो नहीं है, ये सिर्फ मैं देसी घी वगैरह इसलिए दिखा रही हूँ कि हमें ये सब चीज़ें चाहिएंगी। और सीजर चाहिएगी, नाइफ़ चाहिएगा कटिंग वगैरह करने के लिए। और यहाँ पर ये स्वास्तिक बनाने के लिए ये मेरे पास लिक्विड मोली रख, वो रोली रखी थी तो वो मैंने ले ली है, जो कि हमें अभी चाहिएगी। तो यहाँ पर ये हमने एक गोला ले लिया है, सूखा गोला। तो अभी हम इसको कट कर लेते हैं। और दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। तो यहाँ पर ये जो सूखा गोला है इसको दो पीस में कट कर लेना है। दोस्तों थोड़ा गोला काटने में दिक्कत होती है तो थोड़ा आराम से काटिएगा कि आपका हाथ वगैरह ना कट जाए। और दोस्तों आपके घर में जो भी बड़े हैं या बच्चे हैं उनके भी नाम के आप इस तरीके से दिए जला सकते हो। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप एक भी दिया जला सकते हो, पांच दिए भी जला सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पर ये गोला कट गया है टू पीस में। और यहाँ पर ये मैंने ली है मूली, जिसको कलावा भी बोलते हैं। तो ये आपको चेक करना पड़ेगा कि इसमें कितने तार हैं। तो ये अभी जो मैंने लिया हुआ है इसमें चार तार है, आप देख सकते हो। तो हमें तीन सौ पैंसठ बाती का जो दिया बनाना है वो किस तरीके से बनाना है, तो 365 को हम 4 से डिवाइड कर देंगे तो 90 ऊपर आएगा और प्लस 5 हमें लास्ट में करना है। तो इस तरीके के हम 45 राउंड करेंगे, क्योंकि एक राउंड जब पूरा हो जाएगा तो वो इस तरीके से हमें 45 पहले कर लेने हैं। तो देखिए अभी मैं जिस तरीके से कर रही हूँ इस तरीके से आप करोगे तो बाती की जो लंबाई है वो बिल्कुल सही बैठेगी। हल्का सा उंगलियों में गैप कर लीजिएगा, क्योंकि बातियाँ भी बहुत छोटी भी नहीं बननी चाहिए। इस तरीके से आपको पूरे राउंड कर लेने हैं। और दोस्तों मैं अभी और भी बताऊंगी कि और किस किस तरीके के आप दिए यहाँ पर लगा सकते हो। तो ये जो अभी मैं बता रही हूँ ये तीन सौ पैंसठ बाती वाला बता रही हूँ, जो ये सबसे बड़ा दीपदान होता है। इसको आप के घर में जो भी हैं उनके सबके हाथ से बनवा कर जला, आप बनाकर रख लीजिए और उनसे जलवा दीजिएगा तो उनको भी पूरा फल प्राप्त हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये इस तरीके से 45 मैंने राउंड कर लिए हैं। तो मैं अभी इसको ऊपर से जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था वहाँ से कट कर रही हूँ। तो अभी देखिए ये एक कट लग गया है। तो अभी जो नीचे वाला सेंटर है इसको भी हम कट कर लेंगे। तो ये 45 मैंने राउंड लिए थे तो अब ये 90 हो गए हैं। 90 और ये चार धागे थे, चार तार थे, तो इनको हम कर लेंगे। तो ये 360 हमारी बातियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमें थोड़ा सा इकट्ठा कर लेना है। थोड़ा ये मोटा कलावा था इसलिए थोड़ा ये मोटा बना है और अभी हमें फाइव बाती की और ज़रूरत है। तो ये चार वाला तार था तो एक कट तो हम यहाँ पर ये लगा देंगे। तो अभी हो गई हैं यहाँ पर ये 364। तो अभी हमें एक बाती की और ज़रूरत है, तो एक धागा हम और निकाल लेंगे और उसको भी कट करके इस तरीके से बाती की लंबाई के जितना हम इसको कट करेंगे तो इस तरीके से आपकी 365 बाती बनकर तैयार हो जाएँगी। तो दोस्तों ये देखिए ये इस तरीके से हमारी 365 बाती बनकर तैयार हो गई। और दोस्तों आप किस किस तरीके के दिए जला सकते हो वो सब मैं संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने की कोशिश करूँगी जितना मुझे पता है। तो देख रहे हो यहाँ पर ये 365 बाती बहुत ही आराम से बन गई हैं, बहुत ही ईजिली बन गई हैं। अभी हम थोड़ा सा मोली और कट कर रहे हैं और इसमें से थोड़े से दो, एक या दो धागे आप निकाल लीजिए और इसको आप बांध दीजिए सेंटर से, जिससे कि आपकी बातियाँ इधर उधर ना खो गिर जाएं या इधर उधर हो जाएं, जिससे कि अब ये इकट्ठी हो गई हैं। और ये कोई गिनती वाला धागा नहीं है, ये अलग से ही रहेगा। ये सिर्फ हम इनको बीच से एक बार बांध रहे हैं बस। तो देखा दोस्तों आपने कितनी आसानी से 365 बातियां बनकर तैयार हो गई हैं। अभी आप जैसे नीचे से देख रहे हो थोड़ा सा अनइवन हो रही हैं, तो इनको आप थोड़ा सा कट कर सकते हो जिससे कि थोड़ा सा ये अच्छी लगे देखने में, सुंदर लगे, इकसार हो जाएं। और थोड़ा सा इस तरीके से आप इनको राउंड कर दीजिए जिससे कि थोड़ी सी ये फैली फैली सी ना रहे। इस तरीके से आप इन्हें जो 365 बातें हैं या तो आप इसे गोले में रख सकते हो या फिर आप इसे मिट्टी का जो बड़ा दिया देख रहे हो आप इस तरीके से इसमें रख सकते हो। और दोस्तों जब भी आप इन्हें स्थापित करोगे तो आपको डायरेक्ट भूमि पर नहीं रखना है, या तो आप वहाँ पर भूमि पर पहले चावल डालिए, थोड़े से चावल अर्पित कीजिए, या फिर वहाँ पर आप स्वास्तिक बनाइए। क्योंकि सीधा अगर आप भूमि पर दिए को रखोगे तो क्या होगा कि जो भी फल है वो, जो भी आपकी मनोकामना है वो सब भूमि को मिल जाएगी, फिर आपको कुछ भी लाभ नहीं मिलेगा। और अभी देखिए मैंने यहाँ पर ये तेल डाल दिया है, आप कुछ भी डाल सकते हैं दोस्तों, आपके पास जो भी चीज़ है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अभी आप, आप देखोगे कि ये हमारा 365 बाती का दिया बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है और बिल्कुल भी देर नहीं लगी है। और अभी मैंने यहाँ पर ये ले ली है लिक्विड वाली जो ये मेरे पास रोली है। इस तरीके से आप पाँच सात डॉट लगा दोगे तो सुंदर भी लगेगा आपका दिया, है ना। और देखने में भी खूबसूरत लगेगा। तो इस तरीके के बड़े दिए आप अपने घर के सभी मेंबर से भी जलवा सकते हो और आप चाहो तो खुद भी जला सकते हो। तो इस तरीके से आप 365 बाती का दिया बनाकर तैयार कर सकते हो। तो देखिए, अभी ये मैंने नारियल जो गोला था, ये सूखा टीके वाला, इसको ले लिया है फिर से। तो मैंने इसके अभी ये चार पीस कर लिए हैं। इसके आप और भी ज़्यादा पीस कर सकते हो दोस्तों। तो काफ़ी सारे दिए आप जला सकते हो। तो और कहाँ कहाँ आप जला सकते हो वो सब मैं आपको अभी बताती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने ये सूत की 108 यानी कि 108 108 वाली बाती लगा दी है, जो कि हम तुलसी पर लगा सकते हैं। और ये थर्टी फाइव थर्टी फाइव की आप काफ़ी सारी बातियाँ बनाकर इस तरीके से रख लीजिए। उसको आप काफ़ी जगह लगा सकते हो, जैसे कि आप पीपल पर लगा सकते हो, तारों के लिए आप अर्पित कर सकते हो, तारों को, चंदा को और आकाश को, इस तरीके से बहुत सारे दिए जलते हैं। तो आप जब भी दिया स्थापित करो तो इस तरीके से या तो स्वास्तिक बनाइएगा उस जगह पर या फूल छोड़ दीजिएगा। अगर आप सीधा भूमि पर रख रहे हो, कहीं बाहर हो, मंदिर में हो, मंदिर में आप रख सकते हो। तो इस तरीके से आप कितने भी दिए, पाँच, सात, ग्यारह, जितना भी आप कर सकते हो उस तरीके से आप कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको सब कुछ विस्तार से बताती रहूँगी, अभी किस तरीके से मुझे जला कर मैं लगाऊँगी वो भी मैं आपको दिखा दूँगी। दोस्तों देखिए, अब ये सुबह का टाइम है, तो अभी एक दिया हम जो पैंतीस बाती वाला है इसको जलाकर हम सूर्य देवता को अर्पित करेंगे। तो ये सुबह सुबह आप नहा धोकर आप इसको जला सकते हो और बाकी के जो जलेंगे वो शाम में और रात में जलेंगे, क्योंकि तारे और जो चंदा होते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने ये बालकनी में रख दिया है। और दोस्तों अभी ये जो दिए हैं वो मैं रात को जलाऊंगी, तो वो भी मैं सब आपको सो देखिए दोस्तों, अभी शाम का टाइम हो गया है, तो चलिए इनको भी जला लेते हैं। तो जो 108 वाला दिया है वो आप तुलसी जी पर रख दीजिएगा। तो इस तरीके से, और जो 35 बत्ती वाले दिए मैंने बताए हैं वो भी आप जगह जगह रख सकते हो, मंदिर में रख सकते हो, पीपल पर रख सकते हो और अपने घर के मंदिर में रख सकते हो या बाहर मंदिर में जाकर रख सकते हो, कहीं पर भी रख सकते हो, पतवारी पर रख सकते हो, भूल भूल चुक के नाम का भी रख सकते हो। तो इस तरीके से आप करिएगा। और दोस्तों अगर आप एकादशी वाले दिन ये दिए जला रहे हो तो फिर चावल का यूज नहीं कीजिएगा। आप जब भी भूमि पर दिया स्थापित करोगे तो वहाँ पर फिर एकादशी वाले दिन आप स्वास्तिक बनाकर फिर स्थापित कीजिएगा, क्योंकि आपको पता ही होगा कि एकादशी वाले दिन चावल का यूज नहीं किया जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये दीपदान कर सकते हो और महाफल आप इसका प्राप्त कर सकते हो एक ही दिन के अंदर। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा है, तो आप करोगे तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी, घर में सुख शांति आएगी, पॉजिटिविटी आती है। अच्छा लगता है जब हम छोटे-छोटे से त्यौहार मनाते हैं और घर के सब, घर में जो वातावरण होता है वो भी बहुत खुशनुमा हो जाता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर।